हेलो दोस्तों मैं रभू कुश्वा अपने चैनल ग्यान बुद्रा के अडवी पर आपका स्वागत करता हूँ तो दोस्तों जैसा कि पता है कि हम लोग जो पिछली वीडियो में हम लोगों ने UPPCS परिक्षा के बारे में बात की थी और हमने उसमे जाना था कि परिक्षा है क्या और इसकी तैयारी कैसे करनी है तो मैंने उसमें काफी कुछ चीजों को बता दिया था और अगर आपने वो वीडियो नहीं देख़े तो सबसे पहले वो वीडियो देखे ठीक है जो उसमें अगली बात थी वो ये थी कि किताबें हम लोगों को कौन-कौन सी पढ़नी है प्री और मैंस को लेके ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको पूरी बुक लिश्ट लेके आया हूँ प्री और मैंस की ठीक है तो सबसे पहले अब लोग बुक लिश्ट जानेंगे उसके बाद देखेंगे कि उन किताबों को पढ़ें कैसे और तीसरी चीत जो उसमें हो गई यह हो गई कि प्री और मैंस में कौन-कौन से बिश्टियों को हम लोग एक साथ लेके चल सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले आईए जान लेते कि हम लोगों को प्री के लिए कौन सी किताबों को पढ़ना है तो सबसे पहले हम बात करते हैं इत्यास की आपको पता है कि इत्यास के अंदर आपको प्राचीन इत्यास पढ़ना है मद्दकाली नित्यास पढ़ना है और आपको आधुनिक इत्यास पढ़ना है तो प्राचीन इत्यास के लिए हम लोग पढ़ेंगे आरेस सर्मा को ठीक है और मद्दकाली नित्यास के लिए पढ़ेंगे एस के पांडे को और आधुनिक भारत के लिए पढ़ेंगे विपिन चंद्राया स्पेक्ट्रम को ठीक है आप इस में से कोई भी पढ़ सकते हैं लेकिन मेरे एसाब से स्पेक्ट्रम ज्यादा सही किताब है ठीक है उसके बाद मतलब यहाँ पर किसी किताब को हम खराब नहीं कह सकते हैं दोनों किताब ही अच्छी है लेकिन मेरी नजर में यह अच्छी है आप लोग स्पेक्ट्रम को पढ़ें तो ज्यादा बैतर होगा उसके बाद हम लोग बात करते हैं भूगोल की तो आपको पता है कि भूगोल के अंतरगत हम लोगों को भारत और विस दोनों का भूगोल पढ़ना पढ़ेगा तो इसके लिए माजे दुसेन, माएस बढ़वाल या फिर डियार खुलर की किताब आती है तीनों किताब हैं बहुत ही बढ़े हैं आप इसमें से किसी को भी ले सकते हैं ठीक है दूसरी चीज जो भूगोल के लिए हम लोगों को लेना है वो है Oxford Student Atlas देखें जब भी हम किसी चीज की भूगोल के इस्तिती के बारे में पता करते हैं तो सबसे पहले हमाए पास एक उसका क्या बोलते हैं अच्छा होना चाहिए जिसमें कि हम देख सकें तो अब तयारी के दौरार ये चीज याद रखेंगे कि आप जहां पर पढ़ते हैं मानके चलिए कोई टेबल है आपके पास उसके पास आपको भारत और बिस दोनों का नक्सा होना चाहिए उससे क्या होता है कि किसी चीज की भूगोलिक इस्तिती को जब हम अपनी नजरों से देखते हैं तो हमें बहुत चीज उसकी लोकेशन एक याद हो जाती है कि हाँ यह चीज यहाँ पर है ठीक है तो इसके लिए आपको ऑक्सपोर्ड स्टुडेंट एडलस बहुत ही जरूरी है तो यह भूगोल की बात हो गई करते हैं भारत की राजवास्ता यानी की पॉलिटी की तो इसके लिए एक ही किताब बहुत अच्छी है अब अगला जो हम लोगों का बेसा है वो है सामान बिज्ञान इसमें आपको पता है कि तीनों चीज़ां पढ़नी होती है फिजिक्स केमिस्ट्री और बायलोजी ठीक है तो इसके लिए आप द्रिष्टी I.E.S की बुक को पढ़ सकते हैं द्रिष्टी I.E.S मैं इसलिए कहा हूँ कि इसमें बहुत अच्छी तरीके से चीज़ों को दिया गया है तो आप सामान बिज्ञान के लिए द्रिष्टी I.E.S की बुक को पढ़ेंगे अब बात आती है पर्या बरड की पर्या बरड आपको पता है कि बहुत ज्यादा important subject बनता चला जा रहा है आजकल civil seva परीक्षा में तो इसकी तयारी हम लोगों को बहुत अच्छे से करनी है तो इसके लिए कौन सी बुक पढ़ेंगे द्रिष्टी I.E.S की एक पर्या बरड की किताब आती है क्विक बुक करके बहुत अच्छी किताब है आप उसको ले लीजिए तो आपका पर्या बरड वहाँ से पूरा complete हो जाएगा और जो फिर प्री के लिहाँ से जो अगला subject है वो हम लोगों का है भारती अर्थवेस्था यानि की Indian economy देखें economics में क्या होता है एक static portion होता है और एक होता है dynamic portion static portion यानि की जो चीज़े एकदम इस्थेर है जो fact इस्थेर है इस चीज़ को लेके और dynamic हो गया हमारा जो current के जो आर्थिक मुद्दे होते हैं वो तो जो dynamic चीज़े हैं उनको तो हम लोग घटना चक्र आर्थिकी जो आती है प्री के लिए बहुत अच्छी किताब है आप current affairs पूरा जितना भी आर्थिक current affairs होता है वो इसमें आपको मिल जाएगा और जो static portion है वो हम लोग रमेश सिंग या फिरिष्टी I.S की किताब आती है उससे पूरा कर सकते है अब इसमें जो अगला subject आता है वो है भारती है क्रसी भारती है क्रसी के लिए हम लोग परिच्छावानी ले ले लेंगे और देखे क्रसी का क्या है कि जो हम लोग ये पढ़ रहे हैं भूगोल ठीक है और पर्यावरण ये इसमें बहुत कुछ portion आपका क्रसी को ले के cover हो जाएगा और जो कुछ भी बचेगा वो आपका परिच्छावानी से हो जाएगा जो कि जैसे मान के चलिए उत्तर प्रदेश के कुछ करसी सम्मन्ने ताक्डे हैं वो आपके परिच्छावानी से बिल्कुल confirm हो जाएगे अब बात आती है current affairs की आज की टाइम पर आपको पता है कि current affairs एक बहुत major portion है और बहुत ज्यादा question आजकल यहां से पूंचे जा रहे हैं या फिर जो GS में paper आते हैं यानि कि जो GS के question आते हैं वो भी काफी बार यहां पर दिखा कि current के base पर ओकर आ रहे हैं तो इसके लिए current affairs क एक बहुत अच्छी तैयारी होनी चाहिए ठीक है और इसके लिए हम लोग कोई भी magazine ले सकते हैं जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी अपने बोला कि आपको यहां पर newspaper पढ़ने की जरूरत नहीं है कोई भी newspaper मतलब आप दा Hindu या फिर दा Indian Express तो पढ़ नहीं रहे हैं magazine लेंगे कौन सी बजार में बहुत सी magazine आती है चाहिए आप परिक्षा मन्थन ले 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 जिए गटना चक ले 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 जिए यह आपका जो प्री के लियास से current affairs है आपका पूरा cover हो जाएगा तो इस तरीके से हमने प्री का देखा यह पूरी book list देखी आप लोग चाहे तो देख सकते हैं एक बार पूरा यह लिखा हुआ है हर चीज का अब बात करते हैं मेंस की मेंस में आपको पता है कि 2200 नम्मर के 4 GS के पेपर होने हैं ठीक है और मैंने GS के अंदर आपको सबसे पहली चीज में बता दू कि आपको slavus लेना होगा आप कहीं से भी slavus ले ले points को mention किया गया है जिनको कि हमें पढ़ना है ठीक है अब यहाँ पर हम GS प्रस्न पत्र बन की बात करते हैं आपको पता है 200 नम्मर का आता है सभी 200 नम्मर के आते हैं चार पेपर तो अब यहाँ पर जो GS पेपर बन के अंतरगत पहला टॉपिक है वो हमारा है कला एवं संस्कृति इसके लिए हम लोग पढ़ेंगे नितिन सिंहानिया की किताब को और फिर आधनिक भारत यानि की जो हमारा सवतंतरता संग्राम है राष्टिय सवतंतरता संग् इसके लिए NCRT की किताब बहुत अच्छी है आप 12th class की 11th है 12th की मेरे किताब से NCRT आती है आप उसको पढ़ सकते हैं उसमें पूरा बहुत अच्छे से दिया गया है इसके बाद एक topic और इसमें आते है समाज और सामाजिक समस्य आए इसके लिए दो किताब आती है एक तो अगला जो topic है वो हमारा विश्व एबं भारत का भूगोल और यहां पर आपको उत्तर प्रदेश की भौवलिक जानकारी भी होनी चाहिए तो जैसा कि मैंने बोला कि यहां पर भी मैंने बताया थे कि भूगोल के लिए माजिद उसेन मैस वडवाड और डियार खुलर तो य पतली वाली परिक्षावानी नहीं लेनी है यहां पर एक मोटी परिक्षावानी आती है आपको वो लेना है ठीक है अब इससे आपका GS1 का ये प्रस्न पत्र कबर हो जाएगा अब बात करते हैं GS2 की तो GS2 के अंदर सबसे जो पहला topic है वो भारत की राजवस्ता उसके लिए आप क्या पढ़ेंगे M लक्षमी कांथ दूसरा topic है अंतराष्टी के संबंद अंतराष्टी संबंद आपको पता होना चाही कि ये current scenario पे आधारेत होते हैं लेकिन फिर भी इनके लिए एक book पढ़िए concept के लिए राजय समिसरा और उसके बाद जितनी भी चीज़ें बची हो ये आप current affairs की चाहे मेरे साथ से दृष्टी IES की current affairs की magazine आती है वो बहुत ही बड़ी है उसके अंतरगत आपको जितने भी अंतराष्टी है मुद्दे है वो आपको बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएंगे अंतराष्टी संबंद से मुद्दे आपको बहुत अच्छी तरी नहीं है जो भी current affairs magazine आप लेंगे लेकिन लेना कौन सी है यहाँ पर घटना चक्राप की काम नहीं करेगी यहाँ पर आपको दृष्टी IES मैं बता रहा हूं हिंदी माध्यम के लिए बहुत ही अच्छी किताब है उसके बाद इसमें आएंगे समसामाइक मुद्दियानी की current affairs का एक पूरा portion होगा GS paper 2 के अंतरगर तो यह आपका दृष्टी IES से cover हो जाएगा मन्थली आती है यह किताब आपको हर महीने की लेके इसी मन्थ से चालू कर देनी है अपनी और जो यह वाली current affairs है यह भी आपको daily पढ़नी है जो मतलब pre के लियास से होगा लेकिन जो mains के लि आपको पता है पहला जो topic है वह भारती अर्थवरस्ता यानि कि Indian economy के बारे में लोगों को पढ़ना है और जो आर्थिक मुद्दे है यानि कि जो समसामाइक आर्थिक मुद्दे है उनके बारे में लोगों को यहाँ पर पढ़ना है तो इसके लिए दो चीजे हैं जो एक रम अधिक मुद्दे हैं उनके लिए हम लोग Current Affairs यानि कि द्रिष्टी I.E.S की जो Current Affairs की किताब है उसको पढ़ेंगे अब जो GS 3 के पेपर में हम लोगों का अगला टॉपिक है वो है बिज्ञान एबं प्रिवद्धागी की तो द्रिष्टी I.E.S की किताब से इसको Cover करेंगे बहुत अच्छे से Cover हो जाएगा मैंने आप एक चीज़ देख रहे होगे कोई मैंने ऐसी किताब है नहीं आपर बताई है ना ही कोई बहुत किताबों की संख्या बहुत जादा कर दी है आप अभी देखेंगे थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से किताब है प्रिव और मेंस के लिए Common हो गई है और मैं बताऊंगा किस तरीके से आप एक ही किताब को पढ़के प्रिव का भी काम कर लेंगे तो इस तरीके से GS3 के प्रस्वत में हमने देखा बिज्ञानिवम प्रोध्योगी के लिए आप द्रिष्टी I.S की किताब को ले लेंगे उसके बाद अगला टॉपिक पर्यावरण है इसके लिए भी आप द्रिष्टी I.S किताब को ले लिए बहुत अच्छी मैं वो किताब हैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हुआ है आप दा प्रवंदन तो आप दा प्रवंदन में हम लोग N.C.R.T को पढ़ेंगे ठीक है किसको एक आप दा प्रवंदन की N.C.R.T आती है आप उसको पढ़ेंगे और इसमें जो G.S.P.R.T में जो हम लोगों का अगला टॉपिक है वो है आंत्रिक या फिर राष्ट्रिय सुरक्षा इसके लिए एक किताब आती है असोक कुमार ठीक है आंत्रिक या राष्ट्रिय सुरक्षा के लिए कौन से किताब आती है असोग कुमार तो आप इसको ले लेंगे और यहाँ पर एक चीज और है जो आंत्रिक सुरक्षा है वो कही न कहीं करेंट से रिलेट करती है जो भी समसामाइक मुद्दे होते हैं उन से रिलेट करती है तो आप इसके लिए करेंट अफियर्स की वो इद्रिष्टी आईएस की मेंगीन इन सभी में काम करेंगी वो देखें जो मेंस होता है वो जादत और समसामाइक मुद्दों पर आदारेत होता है अगर GS का भी कोई प्रस्ण बनके आता है तो हो सकता है उसके अंदर कुछ करेंट का सीन जरूर हो उसके अंदर तो आप करेंट को बहुत अच्छे से तैयार करेंगे ये एक पहली सर्थ है इस मेंस परिच्चा को पास करने के लिए तो ये हमारे GS का तीसरा प्रस्ण पत्र हो गया अब GS जो प्रस्पत्र चोथा होता है उसमें आपको पता है कि नीती सास्त्रियानी की ethics इसके अंदर पूछा जाता है तो ethics के लिए दो किताब है मैं आपको उता हूँ एक तो lexcan है और दूसरा है अब है कुमार की किताब आती है तो आप इन में से कोई भी किताब को ले सकते है दौनों अच्छी है ठीक है और इसके अंदर case study पूछा जाता है ethics के अंदर तो आप किसी coaching के notes को दृष्टी vision जो भी आपको अच्छा लगे day, I.S. बगएरा उनको ले सकते हैं और उनको solve करिए ताकि आपको एक बहतर पकड़ हो सके exam में जाके आप case study को अच्छे से solve कर पाए तो ये हमने 4 GS के प्रस्ण पत्र देखे और अब बात करते हैं जो अगला प्रस्ण पत्र मैंने कल भी उताया था है कि हिंदी का प्रस्ण पत्र होगा सामान हिंदी का उसके अंदर आपको पता है पत्रा चार होता है गध्यांस होता है बलोम सब्द लोकोक्तिया मुहाबरे वगएरा ये चीज़ा होती है तो हिंदी की दो किताब में एक हर्देव बारी है और पियन पांडे है और यहाँ पर जो पत्रा चार बगेरा के लिए आप एक घटना चक्री किताब भी आती है आप उसको ले सकते है तो उसमें कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात लिए हिंदी बहुत आसानी से तयार हो जाती है ठीक है अब जो अगली बात आती है निवन्द की ये निवन्द आपको पता है कि देड़ सो नमबर का प्रस्ट पत्र है आपका यहाँ पर और इस देड़ सो नमबर में आपसे तीन निवन्द पूचे जाएंगे जिनकी सब्द सीमा 700 होगी ठीक है तो यहां पर 700 सब्सीमा के 3 निवन्द पूछे जाएंगे तो आप इसको निवन्द का देखी क्या है यह आपकी लेखन सैली आपकी सोच पर डिपेंड करेगा कि आप निवन्द लिखते कैसा है दूसरी चीज अगर आपको अपनी लेखन सैली और अच्छी करनी है तो पेपर बगेरा पढ़िये जो संपादकी है मैंने पिछली बार भी बताया था उसको पढ़ सकते हैं आप और निवन्द के लिए एक आप दृष्टी आईएस की निवन्द की किताब आती हैं आप उसको ले सकते हैं उसमें काफी अच्छे से पूरी निवन्द की स्टेटजी के बारे में बताया गया है और काफी उसमें मॉडल निवन्द जो प्रिविएस येर पर इच्छाओं मैं IES और PCS में पूछे गई हैं वो इसमें दे रखे हैं तो आप उनसे एक अंदाजा लगा सकते हैं कि निवन्द किस तरीके के आते हैं और उनको लिखना का तरीका क्या है ठीक है और कभी एकर मुझे भी टाइम मिला तो मैं निवन्द के ऊपर यहां पर एक वीडियो लेकर आऊंगा आपके लिए उसमें पूरा सीकेंस बताऊंगा कि कैसे निवन्द को स्टार्ट करके खतम करते हैं और अब जो अगला आता है वो है बैकल्पिक बिस है तो बैकल्पिक बिस है मैंने आपको पहले भी बताया था यह आपको चूज करना है और उनकी अलग-अलग किताबें आती है वो आपको पता चली जाएंगी तो आप इसको कर सकते हैं तो इस तरीके से पहली वाल देखते हैं कि कौन सी चीजें pre और mens को लेकर common हो रही हैं और जो चीजें common हो रही हैं उनको हम लोग बड़े अच्छे से एक साथ तयार कर सकते हैं तो अगर हम बात करें यहाँ पर इत्यास को देख कर चलिए चलते हैं तो यहाँ पर प्राचीन इत्यास आपको पता है कि वहाँ नहीं पूछा जाएगा मेंस के अंदर तो इसके लिए प्री के लिए इसको अलग से पढ़ेंगे मेंस से कोई मतलब है यही प्राचीन इत्यास का यहाँ पर जो पूछा जाएगा इत्यास से बहुए कला एवं संस्कृति हम लोग अलग से तयार करेंगे मेंस के लिए तो यहाँ पर इन चीजों को हम लोग साथ लेके नहीं चल सकते हैं अब बात करते हैं मदकाली भारत भी अमलोग प्री के लिए ही सरफ तयार करेंगे कोईकि यह मेंस में नहीं आता है अब बात करते हैं आदुनिक भारत की यह चीज यहाँ पर कॉमन हो रहे हैं यहाँ पर भी आदुनिक भारत है और यहाँ पर भी है तो अब यहाँ पर आदुनिक भारत हम लोग एक साथ लेकर चलेंगे यहाँ पर भी हो गया आदुनिक भारत यहाँ पर भी हो गया अब यहाँ पर जो टॉपिक है विश इत्यास यह हम लोग साथ लेकर नहीं चलेंगे यह सिर्फ मेंस के टाइम पर हम लोग इसको पढ़ेंग ऐसे यहाँ पर भारत के भूगोल और विश्व का भूगोल यह जो पूरा पोर्शन देख रहा है प्री और यहाँ पर आप देखिए मेंस दोनों में सेम किताब हैं सेम टॉपिक आपको दोनों एक साथ लेकर चलना है इसके अलग-अलग नहीं पढ़ना है यहाँ पर जो एक टॉपिक आपका समाज और सामाजिक समस्या है वो आपको सिर्फ मेंस के लिए पढ़ना है तो आप इसको मेंस के टाइम पे ही पढ़ने हैं मैं जो चीजों को कॉमन बता रहा हूं आप उसको अभी से पढ़ना स्टार्ट कर देंगे यानि कि दोनों चीजों को साथ लेकर चलेंगे उत्तर प्रदेश का भूगोल आपको ही पता है प्री में भी आएगा मेंस में भी आएगा तो इनको एक साथ लेके चलेंगे यानि कि जो मौटी वाली परिक्षावान ही है उसको अभी से पूरा बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर लेंगे अब बात आती है भारती राजविस्ता की यहाँ पर भी मैंने लक्षमी कांत किताब बताई है और आपकी यहाँ पर भी प्रिस्ट पत्र में जो दूसरा प्रिस्ट पत्र है उसके अंदर जो भारत की राजश्ता पूंचा जाएगा दोनों में मैंने लक्षमी कांत की किताब बताई है और आप इसको एक साथ बड़े आराम से लेके चल सकते हैं अब यहाँ पर देखिए और इन में जो है जी एस प साथ लेकर चलना यह जितने भी आर्थिक मुद्धें हों करेंट अफेर्स के चाहे कोई राजनीतिक मुद्धें हों सबकुछ हम लोगों को साथ लेकर चलना होता है अब करते हैं सामान-bignyain की बात तो सामान-bignyain यहाँ पर भी है और बिग्यान एबं प्रवत्दोग की यहाँ पर भी है तो दोनों चीजों को अम लोग साथ लेकर चलेंगे बस यह है कि देखें जितनी भी चीज़ा है मेंस के लिए बड़े आराम से आप concept बाइस तयार कीजिए और pre के लिए अच्छे से factual data भी आप उनका तयार कर लीजिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है और ऐसे ही पर्यावरण पर्यावरण यहाँ पर भी आपका है GS paper 3 के अंतरगत तो पर्यावरण को भी साथ लेकर चलेंगे आपदा प्रवंदन आपको पता होगा कि आपदा प्रवंदन को वैसे साथ ही लेकर चलिए क्योंकि वहाँ पर भी काफी वार question पूंच लिया जाते तो आपदा प्रवंदन साथ लेकर चलेंगे अब बात आती है इसकी आंत्रिक्ट एवं राष्क्रिय सुरक्षा तो इसके लिए आप मेंस के टाइम पे ही इसको पढ़ेंगे ठीक है तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छ और यहाँ पर जो जी एस चाहर है प्रश्न पत्र आपको पता है वो एथिक्स का होता है तो यहाँ पर इसको साथ लेके नहीं चल सकते हैं इसको अम लोग मेंस के टाइम पे पढ़ लेंगे तो अब आपने एक चीज देख ली होगी कि कौन चीज़ां यहाँ पर कॉमन कौन चीज़ां प्री और मेंस के अंदर कॉमन है उनको हम लोग साथ लेके चल सकते हैं आपने बहुत अच्छी तरीके से देख लिया होगा तभी मैंने यह चीज़ां पहले ही लिखनी जिससे कोई कन्फूजन ना हो अब रही हिंदी बगेरा की बात तो यह चीज़ें आप मेंस के टाइम पर ही देख सकते हैं इतना कोई हिंदी में टाइम नहीं लगता है कि कोई बहुत ज़्यादा वो हो ऐसे ही निवंद का कुछ ऐसा है कि लेखन सैली तो आप विक्सित करिए अगर आप सिवल सेवा परिच्छा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक अच्छी लेखन सैली होनी चाहिए और इसके लिए आपको अभी से मैनत करनी होगी और ऐसे ही मैंने कल बैकलपिक बिसाय का बताया था कि आपको अभी से चुल लेना है और हर एक या डेड़ घंटे आपको या दो घंटे आपको बैकलपिक बिसाय पर अपने देना है अब बात रही मैंने आपको बता दिया सिलैवस लेना है ये किताब है रही अब एक मुद्दा और उठता है लोगोंने काफी लोगोंने प्रस्न पूछा कि इन किताबों को पढ़ें कैसे क्या मतलब ऐसा है कि हम मानके चली लक्षमी कांत उठाते है और पहली पेस से स्टार्ट करें और इसको अंते तक पढ़ने पूरा तो देखे ऐसा नहीं होता है मैंने आपको चीज बताई थी चीज क्या बताई थी कि आपको पहले जो प्रीवियस एर परस्प पत्र है उनको बहुत अच्छे से उनका एनलेसिस करना है जब आप एनलेसिस कर लेंगे आप पाएंगे कि हाँ इस टॉपिक से ये चीज पूछी जाती है तो आप सबसे पहले एनलेसिस करके उन topics को देखेंगे कि हाँ यह topic है यह topic है ऐसे करके और सबसे पहले तो मैंने syllabus ही बता दिया है syllabus आपको पता होना चाहिए उसके बाद आप previous एरप्र पत्र पे पहुँचे आपने देखा कि हाँ यह question यहां से पूछे जा रहे हैं इस topic से इतने question है किसी topic से कम है तो हाँ इसकी importance थोड़ी सी कम है किसी topic से बहुत जादा question लगातार बनके आ रहे हैं तो वो major portion हो गया उस चीज का तो ऐसे हम लोगों का पता चल जाएगा कि कहां से कितना पढ़ना है और यह जो मैंने analysis बताया इसको बहुत अच्छे से करना है को एक काम करना है पहले तो topic बाइज present देखने हैं उसमें सब कुछ दिया गया है उसके बाद जो उसमें present के नीचे एक box बना होता है उस box में जो description लिखा होता है question का वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है ठीक है क्या होता है कि उस box में वही सारा description होता है जिनसे की UPPCS लगातार present पूशता रहता है देखिए क्या होता है कि present नए present बहुत कम create होते हैं वही जो पुराने present होते हैं वो उन्हीं को modified कर दिया जाता है या तो जो उनकी ब्याख्या होती है कभी ब्याख्या से present ले लिया जाता है मतलब कुल मिला के topic वही होते हैं ऐसा कुछ नहीं होता है कि कुछ दिबिक किताबों से लोग बोलते हैं कि एकदम से नहीं यह कहां से आ गया यह कभी देखा ही नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है सब कुछ होता वहीं सही है बस वो पढ़ने का एक एप्रोच है अगर आप एक सही एप्रोच से पढ़ेंगे तो question को कर लेंगे नहीं तो फिर आप बटकते रहेंगे तो इस तरीके से syllabus बहुत जरूर ही है previous year paper analysis मैंने बता दिया उसके बिहाब पे आप आगे की अपनी study को करेंगे मतलब की book को पढ़ेंगे पूरी book आप जब analysis कर लेंगे आपको पता चल जाएगा कि हाँ पूरी book नहीं पढ़ना है कुछ ऐसे topic को आप एकदम select करते जाएंगे और एक किरम से उनको पढ़ते जाएंगे उसके बाद हम लोगोंने सभी कुछ चीज़ें देख लिए हैं इसके अंदर हम लोगोंने exam के बारे में देख लिया ठीक है एक्जाम की तयारी करनी कैसी है मैंने पूरा process बता दिया कि पहले NCRT फिर paper analysis फिर किताब है फिर test series को आपको करना है तो उसके अगले ही मैंने आपको बता दिया कि प्री और मेंस के लिए कौन कौन सी किताब है पढ़नी है और प्री मेंस को कैसे एक साथ लेके चलना है ठीक है यह चीजें भी आप clear कर दी उसके बाद मैंने बता दिया कि घटना चक्र का भी कैसे प्रीयोक करना है और किताबों को पढ़ना कैसे है तो यह सब सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से clear हो गई है फिर भी कुछ आपको लग रहा है कि छूड़ गया तो आप comment कर यह बताईए मैं उसके उपर वीडियो लेके आऊँगा ठीक है चलिए फिर thank you